चलिए इस बीच बड़ी खबर का रूप कर लेते हैं, हर्याना की सियासत से ये बड़ी खबर सामने आ रही है, खटर मंत्री मंदल का इस्तीफा, बड़ी खबर इस वक्त की खटर मंत्री मंदल का इस्तीफा, इस वक्त की बड़ी खबर ये हर्याना से, मनोहलाल खटर ने CM5 से इस्तीफा दिया है और उनके साथ पूरी काबनेट ने इस्तीफा दिया है तो हर्याणा की सियासत से ये बड़ी खबर सुभा से ही लगातार तेज हलचल राश्नतिक हलचल होती हुई हर्याणा में नजर आ रही थी मनोहलाल खटर ने खुद CM5 से स्तीफा दिया है उनके साथ साथ उनके पूरी कैबनेट ने भी स्तीफा दे दिया है तो बड़ी खबर आखो बता रहे हैं हर्याणा की सियासत से जुड़ी हुई खटर मंतरी मंडल का स्तीफा मनोहरलाल खटर ने कुछ देर पहले ही पूरी काबिनेट के साथ इस्तीफा दिया है बड़ी खबर इस वक्त की उन्होंने राजिपाल को इस्तीफा सौपा मनोहरलाल खटर ने और उनके साथ साथ पूरी काबिनेट ने इस्तीफा दे दिया है बड़ी खबर इस वक्ति आपको बता रहे हैं हर्याना की सियासत से जुड़ी इस वक्ति ये सबसे बड़ी हल्चल कही जा सकती है सियासत से जुड़ी ये बड़ी खबर मनोहर काबिनेट ने इस्तीफा दे दिया है खुद कुछ देर पहले ही मनोहलाल खटर ने CM5 से इस्तीफा दिया है राज्यपाल से मिलकर इस्तीफा सौंप दिया है अब इसके साथ ही जल्द ही हर्याना में नए मंत्री मंडल विस्तार को लेकर तैयारियां भी शुरू हो जाएंगी परिवेकशक दिल्ली से भेजे जा चुके हैं बड़ी खबर का रूप कर लेते हैं हर्याना की सियासत से ये बड़ी खबर सामने आ रही है खटर मंत्री मंडल का इस्तीफा इस वक्त की बड़ी खबर ये हर्याना से मनोहलाल खटर ने CM5 से इस्तीफा दिया है और उनके साथ पूरी काबिनेट ने स्तीफा दिया है तो हर्याना की सियासत से ये बड़ी खबर सुभा से ही लगातार तेज हलचल, राश्नतिक हलचल होती हुई हर्याना में नजर आ रही थी मनोहलाल खटर ने खुद CM5 से स्तीफा दिया है उनके साथ साथ उनके पूरी कैबनेट ने भी इस्तीफा दे दिया है तो बड़ी खबर आखो बता रहे हैं हर्याणा की सियासत से जुड़े हुई खटर मंतरी मंदल का स्तीफा मनोहर लाल खटर ने कुछ देर पहले ही पूरी काबनेट के साथ इस्तीफा दिया है बड़ी खबर इस वक्त की उन्होंने राज़पाल को इस्तीफा सौपा मनोहर लाल खटर ने और उनके साथ साथ पूरी काबनेट ने इस्तीफा दे दिया है बड़ी खबर इस वक्ती आपको बता रहे हैं हर्याणा की सियासत से जुड़ी इस वक्ती ये सबसे बड़ी हलचल कही जा सकती है सियासत से जुड़ी ये बड़ी खबर मनोहर काबनिट ने स्तीफा दे दिया है खुद कुछ देर पहले ही मनोहलाल खटर ने CM5 से इस्तीफा दिया है, राज्यपाल से मिलकर इस्तीफा सौंप दिया है अब इसके साथ ही जल्द ही हर्याना में नए मंत्री मंडल विस्तार को लेकर तैयारियां भी शुरू हो जाएंगी परिवेक्षक दिल्ली से भेजे जा चुके है